इस धर्टी की समाप्ति कम से कम कॉरोना वाइरस से तो नहीं होने वाली इस धर्टी ने कई वर्लवार देखे कई सुनामी और कई भूकंप देखे मैं मानता हूँ 2020 आने वाले भविश्य में याद किया जाएगा कि किस तरह से कोरोना वाइरस ने पूरी दुनिया में तबाही मचाया मगर मैं ये भी मानता हूँ कि 2020 इसलिए भी याद किया जाएगा कि भारत के लोग खरे रहे भारत के साथ जात, धर्म, मजब, गोरे, काले, अमीर, गरीब इन सब को पीछे छोर कर कोई भी केंडियन घर इतना सफ़स्टिकेटिड होता है कि कम से कम आने वाले चार महनों तक खाने पीने की कोई दिक्कत ना हो लेकिन कुछ ऐसे भी घर है जहां हर रोज 300 से 400 का इंकम होता है जिसमें 200 से 300 खाने पीने पर चला जाता है हमारी लड़ाई सिर्फ कोरोना वाइरस से नहीं है, हमारी लड़ाई उन लोगों के लिए भी है जो इस एकोनॉमिक क्राइसिस को नहीं झेल सकते कई लोग मारे गए और कई लोग मारे जाएंगे और जो मारे ना जा सकेंगे उन्हें करीबी नामक वाइरस मार डालेगी ऐसा समय जब सारे सहर बंद है ऐसा समय जब सारी दुकानों पर ताला लगा है ऐसा समय जब कोई काम नहीं है करने को ऐसे लोग जो हर रोज कमाते थे और खाते थे ऐसे लोग जो छोटे सहरों से बरे सहरों की ओर आते थे काम करने को ऐसे लोग जिनका अपना मकान नहीं होता है रहने को ऐसे लोग जो सरक पर भीख मंग कर गुजारा करते थे अपना ऐसे लोग जिन तक कोरोना वाइरस तो नहीं पहुँच पाया मगर गरीबी और भुख महील नामक वाइरस उनके सामने मुबाय खरा है पांच, दस, पचास, सौ, दोसों का कॉंट्रिबूशन भी मदद कर सकता है ऐसे लोगों की जिनके पास खाना नहीं है खाने को झाल